गुड मॉनिंग बेटा आज हम लोग का ड्रॉइंग का टन है तो ड्रॉइंग में हम लोग पेज नॉमर 28 पढ़ने जा रहे हैं ओके टेबल है यह एक औरिगामी है टेबल में फॉर स्टेप्स हैं बेटा उन स्टेप्स को आई हम लोग पढ़ते हैं पहले कट करना है पेपर को हाफ बीच से फिर उसे फोल्ड करना है इधर से इधर देख रहे हैं आप लोग फिर इधर से इधर दोनों साइट से आपको फोल्ड करना है ठीक जब आप लोग फोल्ड करनेंगे तो आपकर शेप कुछ ऐसे दिखेगा फिर इधर से भी इधर से औ इच कॉर्नर तू दा सेंटर एलॉंग डॉटेट लाइन जैसे है न यहां से आपको फोल्ड कर देना है ठीक फिर जैसे आप फोल्ड करें तो आपका पेपर ऐसे दिखेगा फोल्ड बोथ अप द पीसे वाटिकरी इंटु हाफ फिर उसको बीच से बिट्टा डॉट डॉट कर और कि उसको बीच से भी आपको फोल्ड कर देना है ठीक है फिर उसके बाद इस्टेफ फोर क्या कह रहा है स्लिप दपेपर इसलिप दपेपर अपर फ्लैप और बी बिट्वीन दफ्लैप ऑफ ए तू इंटर लॉग बोथ दपीसे फिर दोनों पीसे इसको बेटा एक के अं बेकवर्ड एस शोन एज एंड क्रियेज वेल फिर बेटा ऐसे हम लोगों को दोनों तरब से इसको मिला देना उपर से होल की तरह दिखेगा जैसे कुवां तो कुवां की तरह हमें उसको उपर दिखाना है श्टिक दटू पेपर फिगर इस्टिक टू पेपर फिगर से फिर एस शोन इन दर डाइग्रम जैसे डाइग्रम में दिखाया गया है दोनों पेपर को श्टिक करते जाए ठीक है तो बेटा जब हम लोग इन दोनों को मिला देंगे ऐसे बीच से तो हम लोग का ऐसे बन जाएगा टेबल की तरह मेक देपर फिगर स्टैंड अपराइट इस फोर लेग फिर जैसे यहां पर देख रहें आप लूग कैसे बना है इस टेंड आपराइट ऑन इट फोर लेग फिर इसके चार पैर बन जाए वन टू टू ट्री फोर फोर लेग्स हो गे यो टेबल इस रेडी फोर यूस अपका टेबल रेडी है इस्तिमाल करने के इस नमबर 29 पर क्या है अरली मैन अरली मैन मतलब आदी मानव ड्राइ लिफ पेस्टिंग ड्राइ पिक्चर बाइ यूजिंग क्रियों कलर्स एंड पेस्ट ड्राइ लिफ विद धे हैल पॉप ग्लू एशोन पहले क्रियों कलर से इसको कलर करना है फिर सूखी हुई पत्तिय आपके पास कोई भी नीम की या किसी भी पेड़ की पत्ति होगी आप लोग इसे चोड़ चोड़ पीस में कट करके ऐसे चिपकाएंगे ठीक है तो आप लोग इसे पेस्ट कर लीजेगा और क्रियों से कलर कर लीजेगा पेस्ट नमर 30 पे है बी फ्रेंडली मित्रता पुरव कर लीजेगा पेस्ट नमर 30 तक मैं सबका चेक करूंगी